हाई गाइस तो कैसे आप सब तो मैं आज आपके लिए एक नया प्रोड़क्त लाया हूँ जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं तो आज हम इस प्रोड़क्त की माइक टेस्ट और साउंड टेस्ट करेंगे और मैं आखिर में वीडियो के बताऊंगा इस प्रोड़क्त को क्वाल्टी काफी अच्छा है तो चलिए आगे वीडियो में देखते हैं शुरुआत करते हैं इसके अन्बॉक्सिंग से इसके अन्बॉक्सिंग में कुछ है नहीं इसके पैकेट में का सिर्फ आपको यह दिया और यहां पे इसका प्राइज लिखा है MRP रूपीस 295 पर आ पॉड़क में कुछ है नहीं बॉक्स में आपको श्रिफ एयर फोन मिलता है तो इसे खोल लेते हैं जल्दी तो आप जैसा की देख सकते हैं इसमें आपको काफी अच्छा माइक मिलता है काफी छोटा माइक है इसकी हम आगे साउंड टेस्ट करेंगे इसे कैसे साउंड रिक के दो एएरफोन मिलते हैं कि वाय की क्वालिटी काफी अच्छी है अब जैसा कि देख सकते हैं और यहां पर 3.5 mm हेडफोन जैक आप इसे कहीं भी अप लगा सकते हैं मुबाइल या पीसी में कि अपैज आप मुझे यह प्रोड़क्ष काफी अच्छा लगा पर मुझे इसमें एक प्रॉब्बलम लगी अगर आपको इसमें कोई बटन नहीं दिया गया जिसे आप कॉल पिक अप कर सकें और कॉल कट कर सकें म्यूजिक नेक्स्ट प्ले कर सकें नेक्स्ट प्रिवेस पॉ सुनते रहेंगे तो माइक लटकते रहेगा आपको काफी प्रॉब्लम देगा तो यह इसकी दूसरी डिसद्वांटेज है आप इसे नोट रखें ध्यान रखें इसका अगर आप इसे सिर्फ सौंग सुनने के लिए ले रहे तो अब हम इसके माइक की साउंड टेस्ट करेंगे कि यह कैसा साउंड रिकॉर्ड करता है तो देखते हैं यह कैसा साउंड रिकॉर्ड कर रहा है हेलो गाइस तो अभी जो आप माइक्रोफोन की आवाद सुन रहे हैं यह इस एयरफोन के माइक से लिग गई है जो आपको काफी चीप में मिल जाता है इस एयरफोन के साथ ही त तो आप कमेंट करके बताना आपको इसकी audio quality कैसे लगी मेरे इस previous माइक से जिससे मैं आपको वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो कमेंट करना ना भूलें हाँ तो गाइज आपने इस microphone की आवाज तो सुनी ली काफी अच्छी खासी आवाज आती है और इस earphone के आवाज भी मैंने टेस्ट किया है इसमें आपको कोई problem नहीं आएगा ये आपको decent सा earphone लगेगा और ये काफी अच्छा है ये caps इसके removable है पर आपको box में आपको कुछ extra caps मिलता नहीं है बॉक्स में तो आपको कुछ मिलता ही नहीं है ऐसा है और इसके अलावा कुछ है ही नहीं इसमें आपको कुछ जो तो लिख्या हुआ है we have four color you can choose और इसमें लिखा है manufacture country China तो अब मैं आपको बता दूँ कि मैंने इसे कहां से खरीदा और इसे कितने खरीदा कितने में खरीदा आपको तो ये ये वह थमनेल में तो पता चली गया होगा तो अगर आपको इससे related और भी कोई question है तो comment में जरूर पूछिएगा तो मैंने इसे खरीदा था clubfactory.com से 170 to 180 तक मैंने खरीदा था और shipping charge लगी थी और मुझे इसके अलावा और बहुत काफी अच्छा earphone है इसमें mic भी है अब मैं आपको अगली वीडियो इसके mic से record करके बताऊंगा मैं आपको यहां पर पोल एक दे दूंगा और आप उसमें वोट करना कि आपको कौन सी audio अच्छी लगी पिछले वाले microphone की या फिर यह नए वाले microphone की तो आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर लोग कंटिन्यू लाता रहूं